Hello guys and welcome back to Shikha classes. इस वीडियो में हम नॉवेल का एक टाइप जानेंगे जिसका नाम है Regional Novel. Regional Novel जैसा उसका नाम है, रीजन का नॉवेल, मतलब उस नॉवेल में जो नॉवेलिस्ट है वो किसी खास एक जगह का जिक्र करते हैं, एक ज्योग्राफिक रीजन होता है और उसी जगह के लोगों का भी जिक्र होता है कि वो लोग कैसे रहते हैं, किन कस्टम्स को फॉलो करते हैं, किन कल्चर को फॉलो करते हैं, उनका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या होता है उन लोगों का और उस जगह का। उसके साथ साथ जो रीजनल लैंग्वेज होता है यानी जो डायलेक्ट होता है वो भी डिस्कस होता है। इनफैक्ट कहीं कहीं पर अगर इंग्लिश में भी नॉवेल लिखा हुआ है तो भी कहीं कहीं पर जो रीजनल लैंग्वेज है, जो डायलेक्ट है, उसके भी वर्ड्स यूज़ किए जाते हैं। Regional Novel में जिस जगह का जिक्र हुआ हो वो जगह रियल में एग्जिस्ट करे या फिर वो नॉवेलिस्ट के माइंड का इमेजिनेशन हो, वो उसकी क्रिएशन हो, दोनों ही केसेस में रीजन जो जगह है वो मेन हीरो होता है, वही मेन कैरेक्टर होता है। आप एक तरह से ये बात कही जा सकती है। और हाँ, ज़्यादातर Regional Novel में जो जगह डिस्कस होता है वो जगह एक मेट्रोपॉलिटन सिटी से अलग होता है। यूजुअली वो एक rural एरिया जहाँ पे पहाड़ हो, जंगल हो, नदियाँ हों, इस तरह की जगह होती है। लेकिन कुछ ऐसे भी Regional Novel उसमें शहरों का भी जिक्र है। नाइनटीन सेंचुरी में आयरिश एंड स्कॉटिश राइटर्स ने इस फॉर्म ऑफ राइटिंग को लिखना शुरू किया। पहला नॉवेल जिसे हम हर एंगल से कह सकते हैं that it is a regional novel, that is Castle Rackrent, written by Maria Edgeworth. ये जो इस तरह के लोकल कल्चर लिटरेचर होते हैं, मतलब लिटरेचर का वो टाइप जिसमें हम किसी एक खास रीजन के लोकल कल्चर को डिस्कस करते हैं, वहाँ के बैकग्राउंड को डिस्कस करते हैं, वैसे नॉवेल में एक romanticism भी होता है और एक realism भी होता है। romanticism से सेंस है something like imagination, full of emotions, तो वो सारी चीज़ें भी होती है और रियलिटी भी होती है। यूजुअली Regional Novel में जिन जगह का जिक्र होता है वो जगह एक ऑर्डिनरी लाइफ से थोड़ा हट के होता है, थोड़ा अलग होता है। तो ऑफकोर्स जो रीडर्स हैं उनके लिए ये एक एक्साइटमेंट होता है, उन्हें ऐसे कल्चर्स, ऐसे कस्टम्स देखने को मिलते हैं जो उनसे अलग होते हैं पर इंटरेस्टिंग होते हैं, थोड़े exotic होते हैं, because they are from far away lands, बहुत दूर की किसी जगह का जिक्र होता है और लोग उसे बहुत इंटरेस्टिंग वे में देख सकते हैं। लेकिन हाँ, हर सेंस से एक Regional Novel में एक रियलिटी होती है, एक फिडिलिटी होती है। और जिस जगह का डिस्कशन नॉवेल में होता है वो जगह के माइन्यूट डिटेल्स नॉवेलिस्ट रीडर तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। Characteristics of a regional novel. First, उस प्लेस, setting या region का एक कंप्लीट डिस्क्रिप्शन होता है जिस रीजन के बारे में नॉवेलिस्ट ने अपने पूरे नॉवेल में लिखा है।
अब वो जगह ज़्यादातर rural होती है, गांव का इलाका दिखाया जाता है, बट अर्बन भी हो सकती है। तो जगह कैसी भी हो उसका कंप्लीट डिस्क्रिप्शन होता है। प्लस वो जगह रियल हो फिर भी सही है, और वो अगर ऑथर यानी नॉवेलिस्ट की इमेजिनेशन की भी जगह हो तब भी वो किसी न किसी रियल प्लेस से बहुत ज़्यादा सिमिलर होती है, बहुत ज़्यादा अप्रॉक्सीमेशन में होती है। Second point, usually regional novel के जो कैरेक्टर्स होते हैं वो middle class, working class के होते हैं। हालांकि कभी-कभी ये middle class वाले लोग कैरेक्टर्स में न होकर के उनके जगह पर एक लीनिएज वाली फैमिली का भी जिक्र हो सकता है, एक ख़ानदानी परिवार का भी जिक्र हो सकता है, और नॉवेल में ये दिखाने की कोशिश की जा सकती है कि वो जो परिवार है वो फैमिली लोकल लोगों से किस तरह से लिंक्ड है, वहाँ के कल्चर से, वहाँ के हिस्ट्री से उसका क्या कनेक्शन है। Now the other topic to be discussed is the elements of regional novel. The first element is setting. ऐसे novels की setting ज़्यादातर उन जगहों पर होती है जो कि इनएक्सेसिबल है, मतलब जहाँ पर यूजुअली हम जाने का सपना तो देखते हैं कि पहाड़ों के बीच एक घर होगा, जंगलों के बीच एक घर होगा, लेकिन वो हमारे पहुँच से दूर है। तो वैसी setting ज़्यादातर regional novels में होती है। Setting novel का बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हिस्सा है और कभी-कभी जो setting है, जो जगह है, वही एक कैरेक्टर अपने में हो सकता है। इंडियन इंग्लिश नॉवेल्स में आर के नारायण का मालगुडी डेज एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है regional novel का। तो उसमें मालगुडी एक जगह है, उसका जिक्र हुआ है और उसमें दिखाया गया है कि वो जो वो एक्चुअली एक छोटा शहर है, लेकिन वो इनएक्सेसिबल है, मतलब वो लोगों के पहुंच से थोड़ा दूर है, थोड़ा एकदम अलग तरह का एक शहर है और पूरा वहाँ पे नेचुरल सराउंडिंग्स है, जंगल है आसपास, setting है, जो जगह है वो स्टोरी का बहुत ही इंटीग्रल हिस्सा है। The second element is characters. Usually एक regional novel में जो कैरेक्टर्स होते हैं अलग-अलग टाइप ऑफ पीपल को डिनोट करते हैं। यूजुअली regional novel के जो कैरेक्टर्स होते हैं वो ओल्ड स्टाइल ऑफ लिविंग से बहुत कनेक्टेड होते हैं और वो उसको बहुत महत्व देते हैं और उससे वो अलग नहीं होना चाहते। The characters of a regional novel are basically very faithful towards their culture, towards their regional language means dialect and towards their customs. Usually जो हीरोइंस होती हैं they are usually depicted as unmarried and young. The third element is narrator. एक regional novel का नैरेटर यूजुअली एक एजुकेटेड ऑब्जर्वर होता है, एक पढ़ा लिखा ऐसा इंसान जो सारे सिचुएशन को ऑब्जर्व कर रहा है, देख रहा है और आपको एक्सप्लेन कर रहा है, मीन्स रीडर को एक्सप्लेन कर रहा है। जो नैरेटर होता है वो उस दुनिया से, वो जो region है उससे थोड़ा हटकर होता है और वो उन कैरेक्टर्स के थ्रू कुछ कुछ सीखता है। So the narrator serves as a bridge, वो एक कनेक्शन बनता है between the rural people, the rural folk, वो लोग जिनका जिक्र हुआ है उस regional novel में, एंड the urban people जिनके लिए ये कहानी लिखी जा रही है, जो कि इसके रीडर है। He or she acts as a bridge between the characters of the novel and the reader. The next element is plot. Usually कहते हैं कि एक Regional Novel में कुछ खास होता नहीं है, कोई ऐसा नहीं है कि एक स्क्रिप्ट है, एक प्लॉट है कि कहानी बढ़ रही है, फिर जो हीरो उसका डाउनफॉल होता है, फिर वो अपने हाइट को फिर मेंटेन करता है, ऐसा कुछ भी नहीं होता। एक Regional Novel में चूँकि बहुत सारे कैरेक्टर्स होते हैं, लोकल कैरेक्टर्स होते हैं, तो हर कैरेक्टर की एक कहानी होती है और इसी वजह से एक Regional Novel में बहुत सारे स्टोरी टेलिंग होती है। हालांकि कुछ ऐसे भी Regional Novels हैं जिनमें एक खास प्लॉट है। फॉर एग्जाम्पल थॉमस हार्डी के जो फिक्शंस हैं उसमें उसमें बहुत सारे सडन चेंजेस हैं, बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं जो कैरेक्टर्स के लाइफ में आते हैं, फिर उनका रिजोल्यूशन होता है। तो थॉमस हार्डी का नॉवेल इस सेंस से थोड़ा डिफरेंट है क्योंकि उसमें एक प्रॉपर प्लॉट है और काफ़ी सारे सडन अप्स एंड डाउन्स भी हैं। Themes of a regional novel. एक Regional Novel में यूजुअली दिखाया जाता है, जो Regional Novel में जो फिक्शंस होते हैं, जो स्टोरीज होती हैं, उसके थ्रू कि जो कैरेक्टर्स हैं वो अपने कस्टम, अपने कल्चर को चेंज नहीं करना चाहते, वो चेंज के प्रति they are very antipathetic towards change. और जो उनका ओल्ड रूल्स है, जो ओल्ड एज है, उसे वो गोल्डन एज मानते हैं और उसी को वो फॉलो करते रहना चाहते हैं। Actually they are nostalgic towards their age, towards their culture, towards their dialects. हालांकि ऐसा हर वक्त नहीं होता। कुछ Regional Novels में ऐसा भी दिखाया गया है कि एडवर्सिटी आई, मुश्किलें आई, तो विमेन फोक हैं या फिर जो मेन फोक हैं वो उन एडवर्सिटीज़ को ओवरकम किए और उस दौरान उन्होंने अपने लाइफ में काफ़ी सारे चेंजेस लाए जो उन्हें लगा कि सही है। बहुत सारे Regional Novel में एक कॉन्फ्लिक्ट दिखाया गया है between rural folk and urban folk. जो गांव के और शहर के लोग होते हैं उनके सोच में, उनके कल्चर में काफ़ी एक डिफरेंस दिखाया गया है और किस तरह से अगर एक कल्चर दूसरे कल्चर में इंटरफेयर करता है, इंट्रूड करता है, तो लोगों के लाइफ में कैसे प्रॉब्लम्स आते हैं, क्या दिक्कतें फेस करनी होती हैं या फिर कैसे लोग एक दूसरे के कल्चर से सीख सकते हैं। Now it's time for the examples of a regional novel. ये दो एग्जाम्पल्स हमने पहले ही डिस्कस कर लिए। उसके बाद एक है हार्पर ली का To Kill a Mockingbird. Thomas Hardy की एक नॉवेल है Return of the Native. Thomas Hardy ने जिस जगह का, जिस रीजन को अपने नॉवेल्स में मेंशन किया है, that is Wessex. है The Provost written by J Galt. तो बेसिकली अगर आपको एक शॉर्ट नोट चाहिए तो यहाँ तक मैंने जितना मेंशन किया उसको लिख दीजिए, अच्छे से आपका नोट्स तैयार हो जाएगा। आपको अगर 5 मार्क्स या 10 मार्क्स से क्वेश्चन है तो वो मिल भी जाएंगे। सो गाइज, होप आपको Regional Novel समझ आ गया हो। फिर भी कोई डाउट रह गए हो, feel free to mention it in the comment box below. If you like the video, do hit the like button, share this video with your friends, और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और बगल के बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि जैसे ही मैं नया वीडियो डालूं आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। Thanks for watching. See you in the next video. Till then, keep smiling. Have wonderful days.